आप सभी के हृदय में विराजमान परमात्मा को मेरी राम राम। आप सभी देख ही रहे हैं कि भगवान राम लक्ष्मण जी के साथ स्वयंवर के स्थान पर विराजमान हैं और सबकी दृष्टि उन्हीं पर जाकर ठहर गई है। और उस ठहरी हुई दृष्टि में प्रत्येक व्यक्ति अपने अपने भाव के अनुसार राम की मूरत को देख रहा है। जाके रही भावना जैसी, प्रभु मूरत तिन देखी तैसी। तो अब उस स्थान की जो भव्यता है, जो दिव्यता है, वह श्री राम की उपस्थिति से अनंत कोटि बढ़ गई है। और क्या कुछ वहां घट रहा है, आइए देखते हैं उसे। सहज मनोहर मूर्ति दो। तुलसीदास जी कह रहे हैं कि राम और लक्ष्मण की जो मूरत है, जो प्रतिमा है, जो सौंदर्य है उनका, वह कैसा है? सहज मनोहर, स्वाभाविक रूप से। ऐसा नहीं है कि कोई विशेष प्रयास किया है उन्होंने सुंदर बनने के लिए, नहीं, नैसर्गिक रूप से, प्राकृतिक रूप से, सहज स्वाभाविक रूप से उनकी जो मनोहर मूरत है वो ऐसी है कि बस दृष्टि वहां से हटती ही नहीं। कोटि काम उपमा लघिसो। तुलसीदास जी कह रहे हैं कि मैं अब से पहले कितनी बार एक उपमा देता आया हूं और बाकी लोग भी दे रहे हैं कि भगवान राम की सुंदरता कैसी है, करोड़ों कामदेव भी लजा जाएं, कोटि मनोज लजावन हारे। तो कह रहे हैं कि कोटि काम उपमा लघु सो, कहते हैं ये उपमा भी बहुत छोटी है जो हम देते हैं भगवान राम के लिए कि करोड़ों कामदेव भी उनके आगे कुछ नहीं, लजा जाएं।
किंतु हम सभी की एक व्यवस्था है कि कामदेव से कुछ अधिक सौंदर्य संपन्न हमारे पास उपलब्ध नहीं है। होता तो उसकी उपमा देते, तो कामदेव पर जाकर हमारी सीमा समाप्त हो जाती है। और तुलसीदास जी क्या कह रहे हैं कि यह उपमा भी बहुत छोटी है, लघु है, उपयुक्त नहीं है, अनुपयुक्त है। करोड़ों कामदेव भी कुछ नहीं है। हम चाहे संख्या बढ़ा दें, उनकी अरबों कर दें, खरबों कर दें, फिर भी रहेंगे तो वे कामदेव ही ना। तो ये सब उपमाएं बहुत छोटी हैं। ऐसी मनोहर मूर्त है उनकी जो सहज स्वाभाविक है। शरद चंद निंदक मुखनी के, और अनेक स्थानों पर हमने कहा है कि भगवान राम का मुख शरद ऋतु के चंद्रमा के समान है। तो तुलसीदास जी कहते हैं वह भी नीके, वह भी ठीक बात नहीं है, उचित बात नहीं है, सही बात नहीं है। शरद ऋतु के चंद्रमा के साथ भी राम के मुख की जो हमने तुलना की है वह भी सही नहीं है। नीरज नयन भावते जी के, और ये जो कमल नयन है, नीरज नयन भगवान श्री राम, भावते जी के, जी को बस भा जाते हैं। और इससे अधिक कह रहे हैं तुलसीदास जी, मैं कुछ नहीं कह सकता। कहा है, लेकिन कहते जो भी मैंने कहा है वह सब उपयुक्त नहीं है, बस कहने के लिए कहा, लेकिन इतना ही कहना पर्याप्त होगा कि कमल नयन भगवान श्री राम, उनको देखने के बाद जी तृप्त नहीं होता है, अघाता नहीं है, और वे भावते जी को, जी को ही भाए रहते हैं, लुभाए रहते हैं। चितवन चारु मार मनहरने, और कहते हैं उनकी दृष्टि कैसी है भगवान राम की, कि अगर जरा सी नज़र फेर के कामदेव को भी देख लें तो वह भी अपना मन हार जाए। कामदेव को देखकर तो बड़े-बड़े योगी, मुनि, सिद्ध वे भी डोल जाते हैं। तो कहते हैं वह कामदेव अगर राम को देख ले या राम एक दृष्टि भर कामदेव को देख लें तो वह भी अपना मन हार जाए उनके आगे। भावत हृदय जात नहीं भरने, और जो उनकी छवि हृदय को जो भाती है ना, अब आप ये मत कहिएगा कि उसका वर्णन कर दीजिए। तुलसीदास जी हाथ जोड़कर विनती कर रहे हैं कि उसका वर्णन नहीं किया जा सकता, ना मैं कर सकता हूँ और ना हो सकता है।
कल कपोल श्रुति कुंडल लोला, उनके जो गाल हैं बहुत ही सुंदर हैं। श्रुति कुंडल लोला, और कानों में जो झुमके हैं, कानों के जो आभूषण हैं वो डोल रहे हैं। चिबुक अधर सुंदर मृदु बोला, और उनकी ठोड़ी बहुत प्यारी है, और वाणी, उनके जो बोल हैं वो तो अति मधुर हैं, अति मधुर। कुमुद बंधु कर निंदक हासा, भगवान की हंसी कैसी है कि जो चांदनी है, चांदनी भी तिरस्कृत हो जाए, लजा जाए, शर्मा जाए, ऐसी हंसी है उनकी। भ्रिकुटी बिकट मनोहर नासा, उनकी भवें टेढ़ी हैं और नाक अति सुंदर है। भाल विशाल तिलक झलकाहे, माथा मस्तक अति विशाल है, चौड़ा है, और उस माथे पर तिलक झलक रहा है, शोभित हो रहा है, भासित हो रहा है। कच बिलोक अली अवली लजाहे, और बाल कैसे हैं? लंबे, काले और घुंघराले, और ऐसे घुंघराले कि भंवरों की टोली की टोली, मस्ताई हुई टोली भी लज्जित हो जाए देखकर। अब यहाँ तो भूल चूक से महानगरों में भूल चूक से कभी कोई भंवरा दिखाई दे जाए तो दे जाए, भूल चूक से। इस समय हम बातचीत कर रहे हैं तो आप स्वयं सोचिए, आपने कभी कोई भंवरा देखा है? तो भंवरे तो वहाँ होते हैं जहाँ फूलों के अंबार लगे होते हैं। ऐसी फुलवाड़ियाँ हों कि जहाँ फूल ही फूल खिले हैं, फूल ही फूल, तो वहाँ पर तितली और भंवरे आते हैं। अब गली मोहल्लों के पड़े कूड़ों के ढेरों पर तो भिन भिनाती हुई मक्खियाँ ही होंगी ना, तितलियाँ और भंवरे तो नहीं होंगी ना मधुमक्खियाँ होंगी। तो आप कैसे इस चीज़ को समझेंगे कि भगवान राम के घने और काले घुंघराले बाल, उनको देखकर भंवरों के झुंड भी शर्मा जाएं। क्योंकि भंवरे जब झुंडों में होते हैं ना, तो ऐसा ही लगता है कि जैसे काले बाल, घुंघराले बाल लटके हुए हों, लहरा रहे हों हवा में। तो लाखों करोड़ों की संख्या में होते हैं भंवरे, झुंड के झुंड उनके। तो उस काल में तो ये होता था। क्यों होता था? चारों तरफ फूल ही फूल होते थे और कुछ दिखता ही नहीं था, इतने फूलों की संपदा थी। और इसलिए आप देखेंगे कि प्राचीन काल के जितने भी ग्रंथ हैं या प्राचीन काल की जो आपने पुरानी फिल्में भी देखी होंगी कोई इस काल की, तो उसमें मिठाइयों का जब उल्लेख आता है तो कहते हैं शहद लाओ इनके लिए।
शहद खिलाओ इनको, मधु लाओ। तो शहद कहाँ से लाओ? कि इतनी मधुमक्खियाँ होती थीं कि जगह जगह पर शहद के भंडार लगे हुए थे। तो ये प्रकृति की जो मिठाई है और जो असली शहद होता है तो वो आपके पता नहीं कितने रोगों का नाश कर देता है। असली शहद की विशेषता होती है। और खैर, ये तो प्रसंग के बीच में से बात आ गई। तो मैं कह ये रहा था कि उनके बाल इतने काले और घुंघराले हैं कि भंवरों की टोली भी लजा जाए। पीत चौतनी, सिर ही सुहाई, सिर के ऊपर चार कोणों वाली चकोर टोपी लगाई हुई है पीले रंग की। कुसुम कली बिच बीच बनाई और उस टोपी के मध्य स्थान स्थान पर फूलों की कलियां चित्रित की गई हैं, बनाई हुई है। ऐसी सुंदर टोपी है। रेख रुचिर कंबू कलग्रीवा, गले में उनका जो गला है वो शंख के समान है और शंख के अंदर तीन रेखाएं जो ऐसी होती हैं, वैसी तीन रेखाएं उनके गले में हैं। जन त्रिभुवन सुषमा की सीमा, और वो तीनों रेखाएं ऐसे हैं जैसे इस संसार की सारी सुंदरता की वो सीमाएं हों। एक रेखा खींच दी है, तीन रेखाएं, कि इससे बाहर कोई सुंदरता नहीं है। ऐसी सुंदरता से परिपूर्ण रेखाएं तीन उनके गले में हैं। कुंजर मणिकंठा, और जो कंठाहार है वो गजमुक्ता की माला का बना है, गजमुक्ता से बना है। कलित उर्हि तुलसी का माल, और गले में तुलसी की, तुलसी दल की माला है। वृषभ कंध, कंधे कैसे हैं? बैल के समान पुष्ट। कंधों की जब हम उपमा देते हैं तो बैल से दी जाती है। वृषभ क्योंकि सबसे मजबूत कंधे होते हैं, तभी तो वो खेत जोत देता है, शक्तिशाली। केहर ठवनी, और जब खड़े होते हैं राम तो कहते हैं जैसे शेर खड़ा हो। उनकी जो शैली है खड़े होने की वो सिंह के समान है, आत्मगर्वित और विजयी भाव लिए हुए, ऐसा उनका खड़े होने का ढंग है। बलनिधि बाहु बहु विशाल, और उनकी जो भुजाएं हैं वे बल का भंडार हैं। कट तुनीर, कमर पर जो है तुणीर बांधा हुआ है, तरकस, पीत पट बांधे और पीले वस्त्र धारण किए हुए। पीले वस्त्रों में सांवली देह की शोभा ही सबसे निराली होती है। भगवान कृष्ण के लिए कहा गया है, सोहत ओढ़े पीत पट, श्याम सलोने गात, मन हो नील मणि सैल पर आतप परयो प्रभात। कि भगवान कृष्ण का नीला शरीर और उसके ऊपर पीले वस्त्र, ऐसा लगता है जैसे नीलमणि का कोई पहाड़ हो और नीलमणि के पहाड़ के ऊपर सूर्य की सुनहरी किरणें गिर रही हों। और वही वर्णन राम के लिए भी सार्थक है, उपयुक्त है, सुंदर है। पीले वस्त्रों में वे ऐसे शोभायमान हो रहे हैं। कर सर हाथ में बाण है, धनुष बाम बर कांधे और बाएं कंधे के ऊपर धनुष धारण किया हुआ है। पीत यज्ञ उपवीत सुहाए, पीले रंग का जनेऊ धारण किया हुआ है। नख सिख मंजू महाछवि छाए, पैर से लेके, पैर के नाखून से लेकर नख, पैर के नाखून से लेकर सिर तक महाछवि जैसे उन पर छाई हुई है। वे महाछवि के साक्षात सूर्य हैं। देख लोग सब भय सुखारे, उनको देखकर सभी लोग बहुत सुखी हो रहे हैं। एक टक लोचन चलत न तारे, टकटकी लगाकर देख रहे हैं, उनके नयन इधर उधर चल ही नहीं रहे हैं कहीं पर भी। हर से जनक देख दो भाई, जनक महाराज उन दोनों भाइयों को देखकर बहुत हर्षित हैं। मुनिपद कमल गहे तब जाए, और वे उठे अपने स्थान से और विश्वामित्र की चरण वंदना की, क्योंकि आ गए थे अभी राम लक्ष्मण और विश्वामित्र सब। तो वो अब अपना एक पारंपरिक जो मर्यादा है उसका निर्वाह करने के लिए जनक उठे हैं और विश्वामित्र की चरण वंदना करते हैं। कर विनती निज कथा सुनाई, उनके चरणों में विनती की और अपनी कथा सुनाई सारी। क्या कथा सुनाई, यहाँ तो है नहीं कहीं उस बात का उल्लेख, तो मैं बता देता हूँ। विश्वामित्र से उन्होंने कहा कि ये धनुष यज्ञ का मैंने आयोजन किया है और इसकी प्रतिज्ञा यही है, जो कोई शिव का धनुष भंग करेगा सीता उसके कंठ में जयमाला डालेगी। और मुझे बहुत चिंता हो रही है शिव के धनुष को देखकर, इसकी कठोरता, इसकी गरिमा, इसकी महिमा, इसका विराट रूप देखकर कि कहीं ऐसा ना हो कि कोई शिव का धनुष भंग ही ना कर पाए। तो अपने मन की सारी दुविधा, ऊहा पोह, जितनी भी कथा थी सब उन्होंने विश्वामित्र से कह दी। कर बिनती निज कथा सुनाई, रंग अवनी सब मुनि दिखाई। रंग अवनी रंगभूमि, और सारी रंगभूमि ले जाकर फिर विश्वामित्र को उन्होंने दिखाई एक एक चीज़। राम और लक्ष्मण तो ये काम एक दिन पहले ही कर चुके थे, जब विहार करने आए थे, घूम रहे थे, निकले थे सैर करने, तो ये वे तो पहले ही देख चुके थे। अब महाराज जनक जो हैं वे विश्वामित्र को दिखा रहे हैं सारी रंगभूमि ले जाकर। जहाँ जहाँ जाई कुंवर बर दो, जहाँ जहाँ वे जा रहे थे उनके साथ दोनों राजकुमार यानी राम और लक्ष्मण भी थे। विश्वामित्र ने उनको भी साथ बुला लिया कि तुम भी आओ, साथ चलते हैं। तह तह चकित चित हूँ सब कोई, वहाँ वहाँ जहाँ जहाँ वे दिखा रहे थे जनक अपनी व्यवस्था, उस सबको देखकर सभी बहुत चकित हो रहे थे, हैरान हो रहे थे, आश्चर्य से भर रहे थे। निज निज रुख राम ही सब देखा, को न जान कछु मरम विशेषा। अब क्या है कि विश्वामित्र महाराज जनक के साथ जा रहे हैं, पूरी रंगभूमि वो उनको दिखा रहे हैं, सारे राजा लोग बैठे हैं, पूरा समाज बैठा है, पूरी भीड़ बैठी है, राम लक्ष्मण भी विश्वामित्र के साथ हैं। अब जहां जहां से भी वे लोग जा रहे हैं, निज निज रुख राम ही सब देखा। और सबने क्या देखा कि जैसे राम उन्हीं की तरफ देख रहे हैं, केवल उन्हीं की तरफ। मंदिर की जो प्रतिमा होती है उसकी एक विशेषता होती है, आप कहीं भी खड़े हो जाएं आपको यह लगेगा कि वह आप ही को देख रही है। और ऐसी तो कुछ मैंने पेंटिंग्स भी देखी हैं, दुर्लभ पेंटिंग राजस्थान में, कि उस पेंटिंग के पास आप खड़े हो जाइए सामने, वो आपको सामने देखेगी एकदम। फिर जैसे जैसे आप घूमते जाएंगे उसकी पुतलियां भी पेंटिंग की आपकी तरफ ही घूमती जाएंगी, यानी आंखें लगातार घूमेंगी आपकी तरफ जिधर भी आप जाएंगे। मरम न जानूं कोई, कोई मरम नहीं जानता, उसका रहस्य नहीं जानता। वही बात यहाँ तुलसीदास जी कह रहे हैं कि प्रत्येक व्यक्ति को उपस्थित वहाँ जो भी व्यक्ति था, प्रत्येक को यह लग रहा था कि राम उन्हीं को देख रहे हैं। और ऐसा क्यों हो रहा था किसी को समझ में नहीं आ रहा था, किसी को भी। भल रचना मुनि निरपसन कहो, राजा मुदित महासुख लय हो। जब महाराज जनक ने सारी अपनी रंगशाला दिखा दी तो मुनि विश्वामित्र ने उनकी बहुत प्रशंसा की, उनके इस व्यवस्था की, उनकी सुंदरता की, उनके आयोजन की बहुत प्रशंसा की। विश्वामित्र जो कि निष्प्रिय हैं, निष्प्रिय हैं, अनासक्त हैं, विरक्त हैं, वैरागी हैं, सन्यासी हैं और ऋषियों में श्रेष्ठ हैं, उनको इन चीज़ों से बहुत सरोकार नहीं होता कि कोई चीज़ कितनी सुंदर है या कैसी है। वे प्रभावित नहीं होते, इन सब से उदासीन हैं, ऊपर उठे हुए हैं। किंतु उसके बाद भी यदि विश्वामित्र इतनी प्रशंसा कर रहे हैं तो निश्चित रूप से वह सारा आयोजन अति विशिष्ट है, दिव्य है, तभी उन्होंने प्रशंसा की। अन्यथा विश्वामित्र जैसा ऋषि प्रशंसा सहज से नहीं करता। और जब उन्होंने प्रशंसा की, राजा मुदित महासुख लय हो, जो महाराज जनक थे उन्हें जैसे महासुख प्राप्त हो गया हो, आनंद के सागर में वो हिलोरे खाने लगे कि मेरा श्रम सार्थक हुआ, क्योंकि ऋषि ने उसे सराह दिया, प्रशंसा कर दी। सब मंच है ते मंच एक सुंदर बिसद विशाल, मुनि समेत दो बंधु तहां बैठा रे महिपाल। और उसके बाद महाराज जनक ने क्या कहा कि आइए यहाँ विराजिए। कहाँ विराजिए? वहाँ पर एक अलग मंच बनाया गया था। सब मंच ते मंचों, सारे मंचों से ऊपर था वह मंच, स्टेज, मंच माने स्टेज, प्लेटफॉर्म, अन्य सभी स्थानों से ऊंचा स्थान, सुंदर बिसद विशाल, जो कि बहुत सुंदर था, फैला हुआ था, विशाल था।
मुनि समेत दोहु बंधु तह बैठा रे महिपाल। राजा जनक ने विश्वामित्र के साथ राम लक्ष्मण को उस मंच पर बिठाया, एक अलग ही मंच। बाकी सब प्रतियोगी राजा लोग जितने लोग आए हुए हैं सब नीचे बैठे हैं, सबके साथ एक कतार में अलग आसन है उनके जिन पर वो बैठे हैं। लेकिन इन तीन जनों के लिए महाराज जनक ने एक विशिष्ट स्थान बनाया था, वहां बैठा दिया ले जाकर। प्रभु ही देख सब नृप ही हारे। उस स्थान पर जब भगवान को बैठा हुआ देखा अन्य राजाओं ने जो आए हुए थे, तो क्या नृप ही हारे, वे उनका मन हार गया, निराश हो गए, दुखी हो गए, उदास हो गए। जनु राकेश उदय भय तारे, कैसे हो गए उदास, कैसे हो गए दुखी, कैसे हो गए निष्प्रभ, प्रभाहीन, निस्तेज। जैसे पूर्णिमा के चंद्रमा के निकलने पर तारे फीके पड़ जाते हैं, ऐसे आए हुए प्रतियोगी राजाओं के चेहरों की जो आभा थी वो फीकी पड़ गई, मुरझा गए, रंग रोशनी सब चली गई, रंगत खो गई, सारे उदासी छा गई। क्यों छा गए? देखा उन्होंने कि ये तो इनके रहते भला हमें सीता कहाँ प्राप्त हो सकती है। प्रभु राम की विशेषता स्वयं बोल रही थी। यह ऐसा ही है कि जैसे कोई प्रतियोगिता हो पहलवानी की, कुश्ती की, और वहां पर एक पहलवान आ जाए जो सबसे बलवान हो, दिखने में ही दिख जाए कि ये तो एक क्षण में उठा के पटक देगा सबको, तो बाकी जब दुबले पतले जो लोग आए होंगे उनका तो पहले ही मन मुरझा जाएगा कि ये कुश्ती की प्रतियोगिता, पहलवानी की प्रतियोगिता, ये तो यही जीतेगा भाई, इतना बलवान दिखाई दे रहा है, इसका बल दिखने में ही समझ में आ जाता है कि सामने गए तो गए काम से। तो सब लोग मुरझा जाते हैं अपने से श्रेष्ठ को देखकर। वही यहाँ सब राजाओं के साथ हो रहा है। अस प्रतीत सबके मन माही, राम चाप तोरब सकनाही।
असप्रीति, ऐसी प्रतीति सबके मन में हो गई जितने उपस्थित राजा थे। क्या राम चाप तोरप सकना है कि राम ही ये धनुष तोड़ेंगे, हमारे बस का नहीं है, हम नहीं तोड़ सकते। दिख रहा है साफ, जो उनकी दिव्यता है, जो उनकी वीरता है, जो उनका बल है, साफ साफ इस बात की घोषणा कर रहा है कि राम ही इस धनुष को भंग करेंगे। बिन भंजेउ भव धनुष बिसाला, मेल ही सिय राम उर्माला। और एक दूसरा निराशा का कारण और छा गया उनके अंदर। क्या छा गया? मन का एक वहम जो छा जाता है राम के सौंदर्य को देखकर। उन्होंने अपनी भी सूरतें शक्लें देखी होंगी आईने में। कहते ना कई बार कि आईने में शक्ल देखी है अपनी, तो ऐसे ही वो जो राजा लोग आए हुए थे आईने में तो सच संवर कर आए ही होंगे, खुद को जानते ही हैं कि हम कहाँ राम के पासंग ठहरने वाले हैं या नहीं ठहरने वाले। तो वे क्या सोचकर निराश हैं? दूसरी बात कि चाहे यह धनुष ना टूटे या टूट जाए, कुछ भी हो जाए, लेकिन सीतापति के रूप में तो राम के गले में ही जयमाला डालेंगे। कुछ भी हो जाए चाहे, उनके मन में ये बात धारणा बैठ चुकी है। अस विचार गवनहु घर भाई, जस प्रताप बल तेजु गवाई। अब आपस में वो राजा लोग क्या बात कर रहे हैं कुछ कि भैया सुनो, क्यों यहाँ पर बैठकर ठहर कर अपना यश प्रताप बल और तेज गवाते हो? ये धनुष वनुष तो टूटना नहीं है हम लोगों से, कुछ नहीं होना। होगा क्या, हमारी, हम अपनी फजीहत और करवाएंगे, बेइज्जती होगी, अपमानित होंगे, लोग हंसेंगे कि आए थे बड़े धनुष तोड़ने, बनते थे यशस्वी प्रतापी बाहुबली, सब निकल गई हेकड़ी, हिला तक ना सके धनुष को, तो सब मजाक उड़ाएंगे हमारा। तो अच्छा है, इससे बेहतर यही है कि हम सब लोग अपने अपने घर को चले जाएं। और अगर ना भी मजाक उड़ा पाए, हमने धनुष तोड़ भी लिया, धनुष भंग कर भी दिया, तो भी सीता हमें स्वीकार नहीं करेगी। राम जैसी दिव्य प्रतिमा को अपने सम्मुख देखकर, जीवंत प्रतिमा, भला वह हमारे गले में क्यों जयमाला डालेगी? तो हर हाल में अपमान तो सहना ही सहना है, हेठी होगी ही होगी हर हाल में। तो इससे अच्छा है कि बिना प्रतियोगिता में भाग लिए अपना घर भाग लो। कुछ राजा लोग ऐसी बात कर रहे हैं। बिहसे अपर भूप सुन बानी, और कुछ राजा जो थे उनकी इन बातों को सुनकर हंसने लगे जो ऐसी बातें कह रहे थे। जे अविवेक अंध अभिमानी, और कैसे राजा थे वे जो अविवेकी थे, अपने गुरूर के नशे में अंधे हुए जो राजा थे, वे हंसने लगे उनकी बात सुनकर, उन राजाओं की। और क्या कहते हैं? तोरे हूँ धनुष ब्याह हूँ अवगाहा, बिन तोरे को कुंवर ही बिहाहा। अब यहाँ पर ये अहंकारी जो राजा हैं, अविवेकी राजा, ये सीधे सीधे राम का नाम नहीं ले रहे, लेकिन राम को ही केंद्र में रखकर एक बात कह रहे हैं। उन राजाओं को सुना रहे हैं जो कह रहे हैं कि अपने घर चलते हैं हम, अन्यथा धनुष टूटे या न टूटे, सीता ने तो जयमाला राम के गले में ही डालनी है। तो ये अहंकारी राजा क्या कहते हैं कि अगर राम ने धनुष भंग कर भी दिया ना और सीता उनके गले में जयमाला डालने लगेगी, हम तब भी नहीं डालने देंगे। हम तो सोचकर ही ये आए हैं कि सीता को लेकर ही जाएंगे, तो कुछ भी हो जाए हमें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि धनुष टूटे या ना टूटे। हम तो बस यहाँ इंतज़ार में बैठे हैं कि खेल देखें ज़रा, अगर हमने तोड़ लिया तो ठीक है, नहीं तोड़ पाए, कोई और तोड़ गया तो हम उसे तोड़ देंगे और सीता को ले जाएंगे। ये अहंकारी राजा ऐसे कह रहे हैं। एक बार कालहु किन कहु सिय हित समर जितबव हमसो। कहते हैं ये तो ये राजकुमार आए हैं धनुष तोड़ने, अगर स्वयं यमराज भी आ जाए यहाँ पर धनुष तोड़ने और वह चाहे कि मैं सीता को लेके चला जाऊं, तो हम तो काल से भी भिड़ जाएंगे। ये राजा लोग तो हैं ही क्या, ये अहंकारी कुछ राजा हैं, वे वहाँ पर ऐसी घोषणा कर रहे हैं जो आते ही इस उद्देश्य से थे ऐसी प्रतियोगिताओं में, ऐसे आयोजनों में कि अन्य राजाओं का खेल बिगाड़ेंगे। उनका उद्देश्य ही वहाँ पर उपद्रव करना होता था। तो ये इस श्रेणी के राजा भी बैठे थे जिनको राम काल के समान दिखाई दे रहे थे। तो ये कहने लगे कुछ भी हो जाए हमें फ़र्क नहीं पड़ता, सीता का तो हम ही लेकर जाएंगे, चाहे काल आ जाए यहाँ पर हम उससे भी लड़ लेंगे। यह सुन अवर महिप मुस्काने, धर्मशील हरि भगत सयाने। वहाँ पर कुछ राजा ऐसे भी आए हुए थे जो बहुत धर्मशील थे, हरि के भक्त थे और सयाने थे, समझदार थे।
उन्होंने जब इन राजाओं की यह बात सुनी तो वे मुस्कुरा दिए, सुनकर मुस्कुरा दिए कि किस अज्ञान में ये राजा लोग पड़े हैं, किस गफलत में डूबे हुए हैं, इन्हें कुछ पता ही नहीं है क्या कह रहे हैं। तो ये धर्मशील, विवेकी और हरि भक्त जो राजा थे, ये क्या कहते हैं? सिंह बिहाइब राम गरब दूर करी नृपह के। कह रहे हैं कि तुम सब राजाओं का गर्व तोड़कर भगवान श्री राम इस धनुष को तोड़ेंगे और सीता उनके गले में जयमाला डालेंगे। जीत को सक संग्राम दशरथ के रन बांकुरे। और तुम लोग जो इतनी बड़ी बड़ी डींगे मार रहे हो, इतना इतना उछल रहे हो कि हम ही सीता को लेकर जाएंगे, चाहे काल भी आ जाए, तो तुम नहीं जानते दशरथ के जो दो रण बांकुरे हैं ये तुम्हारी क्या गति करेंगे। संभव नहीं है तुम्हारे लिए सब कर पाना। व्यर्थ मरहु जन गल बजाए। ये जो हरिभक्त राजा हैं ये क्या कहते हैं उन अहंकारी राजाओं को कि जो तुम इतने गाल बजा रहे हो ना, मुहावरे का प्रयोग है यहाँ, गाल बजाना यानी बड़ी बड़ी फेंकना, डींगे मारना। कहते इसका परिणाम पता है क्या होगा? व्यर्थ मरहो, बेकार में मारे जाओगे तुम। तुमने कुछ भी यहाँ पर उल्टा सीधा किया, मारे जाओगे, ये याद रख लेना। तो ये व्यर्थ का प्रलाप मत करो, शांत बैठे रहो। मन मोदक ही की भूख बुताई। कह रहे हैं जो मन में तुम्हारे लड्डू फूट रहे हैं ना इतने कि हम सीता को लेकर ही जाएंगे हर हालत में, कहते हैं इन लड्डुओं से तुम्हारी भूख नहीं मिटने वाली, ये याद रख लेना। मन में फूटने वाले लड्डुओं से भला किसकी भूख मिटी है? किसी की नहीं। तो ये अहंकार वाली टिप्पणियां तुम सब लोग छोड़ दो, व्यर्थ में मारे जाओगे वरना। सिख हमारी सुन परम पुनीता। क्या कहते हैं वे फिर कि हम तुम्हें एक बहुत पवित्र सीख दे रहे हैं, सुन लो ध्यान से, अगर सुन सकते हो तो। क्या पवन, क्या पवित्र सीख है? जगदम्बा जानहु जी हैं सीता, कि जो सीता जी है ना, ये साक्षात जगदम्बा हैं, ये बात जान लो।
और जगदम्बा के लिए तुम जो ऐसे विचार ला रहे हो अपने मन में कि हम इनका हरण करके ले जाएंगे, बलपूर्वक इनको ले जाएंगे, तो ये व्यर्थ में तुम अपने को मारे जाने का आयोजन करवा रहे हो। हमारी ये पवित्र सीख जान लो कि ये जगदम्बा राम के ही कंठ में जयमाला डालेंगे। जगत पिता रघुपति विचारी, ये जो रघुपति हैं भगवान श्री राम, ये जगत के पिता हैं। अब ये बात कौन कह रहा है? ये वे राजा कह रहे हैं जो ईश्वर के भक्त हैं, धर्मशील हैं और प्रभु के चरणों में ही जिनका ध्यान लगा रहता है, उनको प्रभु की मूरत प्रभु के रूप में ही दिखाई दे रही है। वे समझा रहे हैं उनको। जगत पिता रघुपति विचारी, भर लोचन छवि लेहु निहारी। कह रहे अरे मूर्खों, इतने गाल बजा रहे हो, व्यर्थ की बकवास कर रहे हो, अनर्गल प्रलाप कर रहे हो, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, छोड़ो ना इन सब बातों को। और प्रभु का सौंदर्य बरस रहा है, उसे पियो। इतना सौभाग्यपूर्ण तुमको अवसर मिला है, उसे छोड़कर तुम व्यर्थ की बातें कर रहे हो। भर लोचन, अपनी आंखें भर भर के छवि लेहु निहार, भगवान की छवि को निहार लो मूर्खों, कहाँ व्यर्थ के वितंडावाद में पड़े हुए हो। तो ऐसा उन राजाओं ने उनको समझाया। सुंदर सुखद सकल गुण राशि, और ये कैसे हैं जगत पिता प्रभु श्री राम? सकल सुख राशि, सारे सुखों की राशि हैं, सभी सुखों को देने वाले हैं, सुंदर हैं, निहारो उनको, आनंदित हो और अपने मन में क्यों विष को पाल रहे हो? ए दो बंधु शंभु उर्वासी, और जानते हो कौन है ये श्री राम? उन राजाओं ने उनको समझाया, मूर्ख और अहंकारी राजाओं को, कि ये श्री राम वही हैं जो भगवान शिव के हृदय में वास करते हैं। अगर झांक कर देखेंगे ना कि भगवान हृदय के, भगवान शिव के हृदय में कौन है, तो वहां पर ये भगवान श्री राम ही विराजमान मिलेंगे तुमको। और तुम क्या सोच रहे हो इनके बारे में? संभल जाओ। सुधा समुद्र समीप बिहाए, कि अरे नादानो, अमृत का सागर तुम्हारे पास बह रहा है, जो इतना सुखदाई है कि तुम उसमें गोते लगा सकते हो, लेकिन तुम वंचित हो रहे हो।
मृग जल निरख मरहु कत धाई, अमृत का सागर तुम्हारे समीप है, उसका तुम सुख ना उठाकर, और मृग मरीचिका यानी सीता जो है इस समय मृग मरीचिका है तुम लोगों के लिए, जो कभी नहीं मिल सकती। मिराज, प्यासा ही मर जाता है आदमी मृग मरीचा की मरीचिका के पीछे भागते भागते, पर प्यास नहीं बुझती क्योंकि कभी वह प्राप्त हो ही नहीं सकती। तो ये हरिभक्त राजा उन अहंकारी राजाओं को कह रहे हैं कि सीता जी तुम्हारे लिए मृग मरीचिका हैं, कभी नहीं पा सकते। निरख मरहूं कत धाई, और तुम इनके पीछे दौड़ते दौड़ते मर जाओगे पर तुम्हें मिलेंगी नहीं, प्राप्त नहीं हो सकते। तो इससे सुंदर क्या है, दूसरा विकल्प है तुम्हारे सामने। ये अमृत के सागर हैं तुम्हारे साथ, तुम्हारे पास, आनंद लो। कर हूँ जाई जह कहूँ जो ही बहावा, कहते हैं देखो हमने तो तुमसे कह दी बात जो कहनी थी, अब जो जेही भावा, जो तुम्हें भाता है, जो तुम्हें अच्छा लगता है तुम वही करो, क्योंकि करोगे तो तुम वही, हमारी तो सुनोगे नहीं। फिर भी हमने सुना दी, कह दिया कि भूल चूक से संभवतः सद्बुद्धि आ जाए, भूल चूक से, अन्यथा तुम्हारी जो मर्जी हो, जो इच्छा हो वह करो। हम तो आज जन्म फल पावा, हमने तो भाई आज यहाँ आकर अपने जन्मों जन्मों का फल सुफल प्राप्त कर लिया है। प्रभु राम के दर्शन हो गए, और क्या चाहिए हमें। अब इस प्रतियोगिता वगैरह में कहीं भाग नहीं लेना, कोई इसका हिस्सा नहीं बनना, बस अब तो हम श्री राम के दर्शन ही करेंगे और कुछ नहीं, हम भाग नहीं लेंगे। ऐसा कहकर उन्होंने उन अहंकारी राजाओं को समझाया। तो एक राजाओं का वर्ग वह है जो कह रहा है कि यहाँ से भाग लो, अपनी बेइज्जती मत कराओ। दूसरा वर्ग कह रहा है कि अरे कैसी बेइज्जती, अगर धनुष राम ने तोड़ भी दिया तो भी हम सीता को लेकर चले जाएंगे, हम मानेंगे ही नहीं उस बात को। तीसरा वर्ग है राजाओं का, जो भक्ति भाव वाले राजा हैं, ईश्वर भक्त हैं, वे कह रहे हैं हम तो प्रतियोगिता से ही बाहर हो रहे हैं, और उन अहंकारी राजाओं को समझा रहे हैं कि क्यों मरने के काम कर रहे हो। सीता साक्षात जगदम्बा है, जगत जननी है, राम परम पिता है, तुम पास बहते इस अमृत के सागर का आनंद लो ना, जी भर भर कर उनको देखो ना। और हम तो सफल हो गए, हमने तो अपने जीवन का सार संक्षेप सब पा लिया। हम तो अब यहाँ दर्शक बन के बैठेंगे श्री राम का सौंदर्य, उनकी लीला देखने के लिए। जाके रही भावना जैसी, प्रभु मूरत दिन देखें तैसी। अस कही भले भूप अनुरागे, रूप अनूप बिलोकन लागे। और ऐसा कहकर वे जो धर्मशील राजा थे, वे भगवान राम के रूप का रसपान करने लगे, रूप अनूप बिलोकन लागे। और उन्होंने उन अहंकारी राजाओं से दृष्टि हटा दी और अपनी सारी दृष्टि भगवान राम पर टिका दी और उन्हीं को देखते रहे। देख ही सुरनभ चढ़े विमाना, और देवता लोग अपने अपने विमानों पर चढ़कर वहां आ गए उस स्थल पर। बरस ही सुमन कर ही कलगाना, पुष्प वर्षा करने लगे और कलगाना, सुंदर सुंदर गीत गाने लगे, स्तुतियां करने लगे। देवता तक अपने को रोक नहीं पाए। ऐसे सुंदर अवसर पर वे कैसे देवलोक रह जाते। सभी स्वयं को तृप्त कर लेना चाह रहे हैं इस दृश्य को देखकर। क्या होगा उस समय कि जब धनुष भंग करने के लिए प्रतियोगी वहां पर पहुंचेंगे और सारे मिथिलावासी, अन्य जिनके हृदय पवित्र हैं, वे सभी एक ही बात मन मन में मना रहे हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए, राम सीता के लिए ही बने हैं और कोई राजा सीता को वर्ण करने के योग्य नहीं है। प्रत्येक के मन में एक ही भाव है। यह भाव कहां से आया? ये प्रकृति प्रदत्त है, कुदरत ने स्वयं फैलाया सबके मन में। यह संदेश आत्मिक धरातल पर तरंगों के रूप में सब जगह जाकर समा गया, केवल उन राजाओं को छोड़कर जो अविवेकी, अहंकारी, दुष्ट और क्रूर थे।
क्योंकि जिसका हृदय जिद्दी, क्रूर और अहंकारी होता है, उसे परमात्मा कभी नहीं दिखता। स्वयं परमात्मा सामने आकर भी खड़ा हो जाए और कहे मैं परमात्मा हूं, तो वे उसकी उपेक्षा करते हैं, उसके साथ दुर्व्यवहार करते हैं। दुर्योधन ने क्या किया था? भगवान कृष्ण को ही बंदी बनाने का आदेश दे दिया कि गिरफ्तार कर लो भगवान कृष्ण को। बताओ, वे भगवान कृष्ण जिनके चरणों पर भीष्म पितामह नमस्कार करते हैं, विदुर जी करते हैं, युधिष्ठिर करते हैं, और स्वयं दुर्योधन के पिता धृतराष्ट्र वे भी कृष्ण को नमस्कार करते हैं। उन भगवान कृष्ण को बंदी बनाने का आदेश दुर्योधन देता है। तो दुर्योधन जैसा जिसका चित्त हो, उसे कहां से परमात्मा दिखेगा सामने होते? वह तो परमात्मा का भी अहित करने के लिए दौड़ेगा। तो इसलिए यह जो आज कथा हुई, इस कथा का एक सार जान लीजिए। आपको उन राजाओं के जैसा बनना है जो धर्मशील हैं, हरिभक्त हैं। राजा बनना है आपको। राजा माने श्रेष्ठ, जो श्रेष्ठ होता है वही राजा होता है। और धर्मप्रिय राजा बनना है, संस्कारवान राजा बनना है, हरिभक्त राजा बनना है कि जिसके सामने प्रभु किसी रूप में आ जाएं, तत्काल उनको प्रभु का वास्तविक रूप दिखाई देने लगता है। आपको अपने हृदय को हीरे की तरह बनाना है कि एक जरा सी भी सूर्य की किरण उस पर पड़ जाए तो पूरा हीरा चमचमा उठे, लश्कारे मारने लगे। भगवान पास से गुजर भी जाएं तो उनकी चमक आपको चमका जाए। ऐसा हृदय बनाने के लिए हृदय को पवित्रता की ओर लगाना है। और कैसे लगेगा? राम कृपा बिन सुलभ न सोए। जब तक राम की कृपा नहीं होगी। तो अब निष्कर्ष क्या निकला कि निरंतर राम से ये प्रार्थना करते रहें, यह विनती करते रहें कि हमारा हृदय आपकी भक्ति में लगे, आपके चरण कमलों में लगे।
क्योंकि यही विनती सभी भक्तों ने की है, सभी भक्तों ने। तो आपको भी इसी भक्ति मार्ग पर बढ़ते हुए यात्रा करनी है, जिससे कि आप आने वाले पड़ावों में प्रभु के रूप का पूर्ण शुद्ध हृदय से आनंद ले सकें। तो आनंद यात्रा के लिए आइए राम जी से विनती करें कि वे हम पर कृपालु रहें।
सहज मनोहर मूर्ति दो, कोटि काम उपमा लघु सो। शरद चंद निंदक मुख नीके, नीरज नयन भाव तेजी के। चितवन चारु मार मनोहरनी, भावती हृदय जाति नहीं बरनी। कल कपोल श्रुति कुंडल लोला, चिबुक अदर सुंदर मृदु बोला। कुमद बंधु कर निंदक हासा, मृकुटी विकट मनोहर नासा। भाल विशाल तिलक झलकाही, कच बिलोकी अली अवली लजाई। पीत चौतनी सिरिन सुहाई, कुसुम कली बिच बीच बनाई। रेखे रुचिर कंबु कल गीवा, जनु त्रिभुवन सुषमा की सीवा। कुंजर मणिकंठा कलित, उरिन तुलसी का माल। वृषभ कंद के हरि ठवनी, बल निधि बाहु विशाल। कटितु निरपीत पट बांधे, कर सर धनुष बाम भर कांधे। पीत यज्ञ उपबीत सुहाए, नख सिख मंजु महा छवि छाए। देखी लोग सब भय सुखारे, एक टक लोचन चलत न तारे।
हर से जनक देखी दो भाई, मुनि पद कमल गहे तब जाई। करि बिनती निज कथा सुनाई, रंग अवनी सब मुनि देखाई। जय जय जाई कुंवर बर दो, तै तै चकित चितव सबको। निज निज रुख रामई सब देखा, को न जान कछु मरम विशेषा। भली रचना मुनि नृप सन कयो, राजा मुदित महासुख लेओ। सब मंचै ते मंचु एक सुंदर बिसद विशाल। मुनि समेत दो बंधु तै बैठा रे महीपाल। प्रभु ही देखी सब नृप ही हारे, जनु राकेश उदय भय तारे। असि प्रतीति सबके मन माही, राम चाप तोरब सक नाही। बिनु भंजऊ भव धनुष विशाला, मेली सिय राम उर माला। अस विचार गवनऊ घर भाई, जसु प्रताप बल तेज गवाई। भी से अपर भूप सुनि बानी, जे अविवेक अंध अभिमानी। तोरहु धनुष ब्याहु अवगाहा, बिनु तोरे को कुंवरी ब्याहा। एक बार कालो किन हो, सियहित समर जितप हम सो। यह सुनि अवर महिप मुस्काने, धर्मशील हरि भगत सयाने। गर्भ दूरी करि नृप के, सिय बिआह विराम। दशरथ के रन बांकरे, जीति को सक संग्राम।
व्यर्थ मरहु जनि गाल बजाई, मन मोदक इन की भूख बुताई। सिख हमारी सुनि परम पुनीता, जगदम्बा जानऊ जिय सीता। जगत पिता रघुपत ही बिचारी, भरी लोचन छवि लेहु निहारी। सुंदर सुखद सकल गुण राशि, ए दो बंधु शंभु उर्वासी। सुधा समुद्र समीप बिहाई, मृग जल निरखि मरऊ कत धाई। करौ जाई जा कहु जोई भावा, हम तो आज जन्म फल पावा। अस कई भले भूप अनुरागे, रूप अनूप बिलोकन लागे। देखई सुर नभ चढ़े विमाना, बरसे सुमन करई कल गाना। जानि सुअवसरु सिय तब, पठई जनक बोलाई। चतुर सखी सुंदर सकल, सादर चली लवाई। रूप।